Hello everyone, a very good morning to all of you. मैं अभिषेक राय, आप सभी का स्वागत आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Education में करता हूं। मित्रों, आज के मॉर्निंग सेशन में आज के प्रमुख अखबारों से कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट को कवर करेंगे, जिनमें प्रमुखता से बातचीत करेंगे आपके टीईटी प्रमाण पत्र की वैधता बढ़ चुकी है और एक दशमलव तीन आठ लाख शिक्षकों की होगी बहाली प्रक्रिया अगले माह। CTET 2019 एडमिट कार्ड अगले हफ्ते से अनिवार्य विषय में शामिल हुए योग, एक लाख शिक्षकों की भर्ती जल्द होगी। और आज उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड भी बातचीत करनी है आप लोगों के साथ। उनहत्तर हज़ार भर्ती में आज जो सुनवाई होने वाली थी वो सुनवाई टल चुकी है। जैसा रात में भी आप लोगों को अपडेट मैंने दे दिया है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से related bar counselling bar council of India है जो, उन्होंने ये मांग उठाई है कि छुट्टी की जाए आज के दिन, और वो किस नाजुक परिस्थिति में मांग की गई उसका मैं पूरा आपको नोटिस भी दिखाऊंगा। तो चलिए देर न करते वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टार्टिंग की जो दो खबरें हैं वो बिहार की हैं। ये आपकी पटना से ये प्रकाशित होती। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने लिया फैसला, एस TET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को मिली दो वर्ष की राहत। टीटी प्रमाण पत्र की वैधता बढ़ी है, दो वर्ष बढ़ा दी गई है। जो अभ्यर्थी 2011 में TET पास किए थे उनकी जो वैधता है वो बढ़ाकर दो साल और कर दी गई है, क्योंकि वो उनकी वैधता ख़त्म होने वाली थी। तो बयासी हज़ार से ज़्यादा अभ्यर्थियों को मिलेगा फ़ायदा। 2021 तक शिक्षक नियोजन में ले सकेंगे भाग। नियुक्ति के लिए अगले माह कार्यक्रम है ये। तो आर के महाजन जो प्रधान सचिव हैं शिक्षा विभाग के, अगले साल से राज्य की सभी पंचायतों में नौवीं की पढ़ाई शुरू की जानी है। इसको लेकर माध्यमिक शिक्षकों के खाली पद और बढ़ा दिए गए हैं और एनसीटीई ने अनुमति मांगी से अनुमति मांगी जाएगी। उक्त बयासी हज़ार एक सौ अस्सी के अलावा पैंतालीस हज़ार ऐसे हैं जो 2017 में हुए टीटी में उत्तीर्ण हुए थे। अगले माह शुरू होने वाली नियोजन प्रक्रिया में सिर्फ प्रशिक्षित अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकेंगे। तो प्रधान सचिव ने यह भी कहा है कि टीटी की प्रमाण पत्र की वैधता दो साल बढ़ाने को लेकर national council for teacher education यानी एनसीटीई से भी अनुमति मांगी जाएगी। हालांकि एनसीटीई की अनुमति भी राज्य सरकार प्रतीक्षा नहीं करेगी और इन अभ्यर्थियों की नियुक्ति पहले ही कर देगी। तो ये बहुत बड़ी बात है कि बिना एनसीटीई की गाइडलाइन के भी वो अभ्यर्थी को कर देंगे। और टोटल जो पद खाली हैं वो आपके एक दशमलव तीन आठ लाख पद खाली हैं, जिसको लेकर भर्ती की बात कही जा रही है आपके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा। तो इसको भी देख लेते हैं। तो टोटल यहाँ पे देख सकते हैं 2012 में टीटी व एसटीटी पास को भी मौका दिया जाएगा और एक दशमलव तीन आठ लाख शिक्षकों की होगी बहाली प्रक्रिया अगले माह। यहाँ देख सकते हैं शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव ने दी है जानकारी। ये है आपकी तेरह तारीख की ये खबर है। और 2012 में टीटी व एसटी पास अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की वैधता दो साल बढ़ाई गई। बयासी हज़ार एक सौ अस्सी अभ्यर्थियों को मिलेगी बड़ी राहत। एक लाख प्राथमिक और अड़तीस हज़ार माध्यमिक आपके व उच्च माध्यमिक शिक्षक होंगे नियुक्त। बहुत बड़ी यहाँ पे अपडेट है। और इससे पहले हुई थी कब बहाली? सूत्रों का कहना है कि 2012 में शुरू हुई थी 2014 में पूरी हुई थी। इसके पहले जो नियुक्ति प्रक्रिया है और उसके बाद प्रारंभिक माध्यमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में पंचानवे हज़ार चालीस शिक्षकों की बहाली हुई थी। फिर 2017 से 5000 शिक्षकों की बहाली हुई है। तो लगभग बहुत बड़ा अभी है आप यहाँ पे अपडेट कि जो अभ्यर्थी यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं वो तैयार रहें और इसको देखते रहें, बाकी हमसे जुड़े रहें। जो भी अपडेट होगी आपको अगले माह यहाँ पे बोला गया है, यानी जुलाई तक ये संभवतः नई चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं। टेट को लेकर कई हम लोग तो कौन आपकी मॉक टेस्ट सीरीज़ तो चला ही रहे हैं CTET में, लगभग सात मॉक टेस्ट सीरीज़ आपकी पूरी हो चुकी तीनों विषय में, मनोविज्ञान, गणित और आपके पर्यावरण अध्ययन में। तो लगातार जो अभ्यर्थी नहीं फॉलो कर रहे हैं, CTET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो हमसे जुड़ जाइए। पूरा हमने पूरा प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी है CTET की पूरी, हमने 45 प्लस वीडियोस पूरा आपका पेडागॉजी और पर्यावरण अध्ययन को मिलाकर किया और अब अब नई सीरीज़ हमने CTET मॉक टेस्ट की भी चला दी है। भाई डिटेल जानकारी आप चैनल पर जुड़कर मिल सकती है। CTET के बारे में लगातार ये आ रहा था कि सर इसके कब स्टार्ट होंगे, एडमिट कार्ड कब से मिलेंगे, तो अगले हफ्ते जारी हो जाएगा CTET का एडमिट कार्ड। सीबीएसई ने अभी केंद्रीय शिक्षा पात्रता परीक्षा यानी CTET में शामिल होने के लिए एडमिट कार्ड जारी करने की तिथि का खुलासा आधिकारिक तौर पर नहीं किया है, लेकिन सूत्रों की माने तो 15 जून के बाद CTET 2019 के लिए एडमिट कार्ड जारी हो सकते हैं। जिन अभ्यर्थियों ने इस परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन किया है वो अपना एडमिट कार्ड CTET की आधिकारिक website C TET dot N I C dot in से या आप सरकारी रिजल्ट जो कॉमन सी वेबसाइट है, जैसे ही इसमें अपडेट आती है हम तो आपको अपडेट करेंगे ही, डाउनलोड कर सकते हैं। CTET का आयोजन सात जुलाई 2019 को किया जाएगा। परीक्षा का आयोजन दो सत्रों में किया जाएगा, लेकिन इस बार इंपॉर्टेंट ये है कि जो प्राइमरी का पेपर सेकंड फेज़ में हो रहा था, शाम को हो रहा था, वो मॉर्निंग में हो गया, यानी पेपर वन सुबह साढ़े नौ से बारह और दूसरा पेपर दो बजे से साढ़े चार बजे तक आयोजित किया जाएगा। दोनों पेपर हल करने के लिए ढाई घंटे का समय आपको मिलता है, जैसा आप सभी को पता है। बाकी डिटेल इसकी जानकारी और इसकी तैयारी के लिए CTET दो हज़ार उन्नीस की प्रिपरेशन के लिए, इसकी स्ट्रैटेजी के लिए हमसे चैनल से जुड़ जाइए। अगली न्यूज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, यूपी सरकार का बड़ा फैसला है, ये अनिवार्य विषय में आपका शामिल हुआ है योग। और सबसे बड़ी बात यह है कि एक लाख टीचरों की भर्ती होगी इस योग विषय के लिए। यूपी सरकार ने योग को अनिवार्य विषय में शामिल करने का फैसला किया है और शिक्षा विभाग की तरफ से इसका ऐलान किया गया है। प्रदेश सरकार पहले चरण में एक लाख योग टीचरों की भर्ती भी करेगा। और बीजेपी कार्यकर्ताओं की जब जानकारी मिली है कि शिक्षा विभाग ने योग को अनिवार्य विषय में शामिल कर लिया है तो उन्हें उनमें खुशी की लहर दौड़ पड़ी है। तो दरअसल बीजेपी जिला अध्यक्ष सुरेंद्र मैथानी कई बार इस संबंध में मुख्यमंत्री जी से मुलाकात भी कर चुके हैं। उन्होंने कहा है कि योग को अनिवार्य विषय में शामिल कर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ऐतिहासिक कदम उठाया। तो जल्दी आपको योग प्रशिक्षण है, अगर प्रशिक्षण आपने प्राप्त किया तो जल्दी आपका एक लाख टीचरों की भर्ती जल्द देखने को मिल सकती है।
तो आप लोगों के लिए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के मामले में बताया था मैंने कि आज पुनः सुनवाई होने वाली थी। आज नया केस लिस्टेड किया गया है डबल बेंच में आपके कट ऑफ मैटर को लेकर। तो आ, कल सुनवाई नहीं होती है तो ये परसों के लिए लिस्टेड है और ये पूरा मैं आप लोगों को प्रकाशित विज्ञप्ति भी दिखा देता हूँ टोटल की प्रकाशनार्थ भारतीय विधिक परिषद विधिज्ञ bar council of India statutory body of advocate act 1961। यहाँ पे आप देख सकते हैं श्रीनाथ त्रिपाठी सदस्य बार काउंसिल ऑफ इंडिया के, इन्होंने ये प्रकाशित किया है कि उत्तर प्रदेश बार काउंसिल की अध्यक्ष दरवेश यादव की दर्दनाक हत्या से उत्तर प्रदेश का अधिवक्ता समाज स्तब्ध एवं मर्माहत है। घटना की घोर निंदा और भर्त्सना की जाती है। दुख की इस घड़ी में कल दिनांक तेरह छः दो हज़ार उन्नीस यानी आज के लिए को पूरा उत्तर प्रदेश शोक दिवस रहेगा। और ये आधिकारिक श्रीनाथ त्रिपाठी सदस्य बार काउंसिल ऑफ इंडिया, इन्होंने ये चीज़ जारी की है कल की डेट में। तो ये इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए कि जो उनहत्तर हज़ार भर्ती से रिलेटेड आज सुनवाई होने वाली थी वो कहीं ना कहीं टलकर जितनी भी सुनवाइयाँ थी वो कहीं ना कहीं आपकी कल होंगी। तो ये आपके लिए आधिकारिक पोस्ट मैंने आपको भी बता दिया ताकि आपके अंदर कोई कन्फ्यूज़न ना रहे और विपक्षी आप पर हावी ना हों। अगली न्यूज़ है एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती को लेकर कि प्रमाण पत्रों का सत्यापन न होने पर भड़के प्रतियोगी छात्र। यूपीपीएससी ने एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में सफल अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों का सत्यापन टाल दिया है। प्रतियोगी छात्रों ने आयोग प्रशासन को चेतावनी देते हुए कहा है कि अगर उनके भविष्य से खिलवाड़ किया गया तो वह उग्र आंदोलन करने को बाध्य होंगे। छात्रों का कहना है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों का सत्यापन ग्यारह जून से कराने की घोषणा की थी, फिर अचानक सत्यापन न कराने का फरमान जारी कर दिया गया है, जो सफल छात्रों के साथ अन्याय है। प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे विक्की और अनिल उपाध्याय का कहना है कि परीक्षा में जिनसे गड़बड़ी की है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन जो छात्र बेकसूर हैं और मेहनत करके सफल हुए हैं उनके भविष्य के साथ कोई भी गड़बड़ी न की जाए। कहा कि जारी रिजल्ट के अभ्यर्थियों का सत्यापन तो जल्द से जल्द कराना चाहिए। आप सभी को पता है ग्यारह तारीख को सत्यापन की डेट रखी गई थी ग्यारह जून को, जो कहीं ना कहीं टाल दी गई है। और विधिक जो भी चीज़ें हैं इसके बीच में जो अपरिहार्य कारण बताए गए हैं वो आप सभी को पता है। न्यायिक प्राधिकरण में ये सारा मामला चल रहा है और इस पर जल्दी अगर इसकी सुनवाई कंप्लीट हो जाती है और कुछ नया स्पष्टीकरण देखने को मिल सकता है तो जल्दी जितने अभ्यर्थी का रिज़ल्ट जारी कर दिया गया जिन विषयों में जो लोग क्वालिफाई हैं उनका रिज़ल्ट का सत्यापन देखने को और नियुक्ति प्रोसेस देखने को मिल सकता है। अगली न्यूज़ है आपकी सुप्रीम कोर्ट का हाई कोर्ट आदेश रोकने से इनकार है। 2018 में हुई एसआई यानी दरोगा की भर्ती मामले में हाई कोर्ट में एकल पीठ कर रही है और पीठ ने कहा था कि याचिका के निपटारे पर नियुक्तियाँ निर्भर करेंगी। सोमवार को सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। ट्रेनिंग पर जाने वाले अधिकारियों की संख्या 2410 है, जिनमें से 305 महिलाएँ हैं। 50 लोगों ने मामला उठाया था। इस मामले में गत वर्ष दिसंबर में हुई भर्ती परीक्षा में मूल्यांकन प्रणाली को बदलने के खिलाफ याचिकाएँ दायर की गई हैं।
और याचिकाकर्ताओं का कहना है कि मूल्यांकन प्रणाली को परसेंटाइल में बदलने का कारण लोग मेरिट में नहीं आ पाए, जबकि उनके अंक पचास फ़ीसदी से भी अधिक हैं। विफल हुए पचास लोगों ने हाईकोर्ट में याचिका दायर कर इस मामले को उठाया था। एकल पीठ ने सुनवाई की और सफल उम्मीदवारों को नियुक्ति पत्र देने पर भी रोक लगा दी। लेकिन खंडपीठ ने 27 मई को इस मामले में एकल पीठ के आदेश को पलट दिया और नियुक्ति पत्र देने पर लगी रोक हटा दी। हाईकोर्ट के इस आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी, जो कहीं ना कहीं अब एक सुप्रीम कोर्ट का भी हाई कोर्ट के आदेश रोकने से इनकार कर दिया गया है। और जो दरोगा भर्ती परीक्षा थी उसको तत्काल रूप से प्रभावी करने को कहा गया है। तो ये रही आज की मॉर्निंग की न्यूज़ अपडेट। और पुनः बता दूँ, उनहत्तर हज़ार भर्ती में जो आज सुनवाई होने वाली थी वो कल टाल दी गई है। धन्यवाद।